स्टार्ट। विचार विविधता भारत की प्रकृति है। यहाँ ऋग्वैदिक काल में भी विचार विविधता थी। आधुनिक भारत में विचार स्वतंत्र है, लेकिन राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता सर्वोपरि है। संविधान प्रदत्त अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकार में भारत की संप्रभुता, अखंडता एवं सुरक्षा के बंधन हैं। लेकिन भारत के कथित उदारपंथी लिबरल इस मर्यादा का पालन नहीं करते। वे भारतीय संस्कृत सांस्कृतिक राष्ट्रवाद और राष्ट्रीय एकता के प्रति अनुदार रुख अपनाते हैं। इस वर्ग के लेखक, स्तंभकार राष्ट्रीय व्यथा के अवसरों पर भी शांतचित्त विचार नहीं करते। राजनीतिक दलतंत्र का भी एक वर्ग राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता की मर्यादा का उल्लंघन करता है। बेशक दलतंत्र को सरकार की प्रशंसा या आलोचना का लोकतांत्रिक अधिकार है, लेकिन राष्ट्रीय व्यथा के अवसरों पर शब्द प्रयोग की सुनिश्चित मर्यादा है। पुलवामा हमले से समूचा भारत व्यथित है। आमजन तिरंगा लेकर आँसू बहाते सड़कों पर निकले हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उचित और संयमित प्रतिक्रिया दी। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी को इसकी गंभीरता से अवगत कराया। पड़ोसी द्वारा प्रायोजित यह हमला राष्ट्रीय बेचैनी की शीर्ष प्राथमिकता है। फिर भी राष्ट्र विभाजन टिप्पणियाँ हो रही हैं। शत्रु देश को लाभ पहुँचाने वाले वक्तव्य भी आए हैं। सीआरपीएफ देश का प्रतिष्ठित सुरक्षा बल है। एक पत्रिका ने पुलवामा में शहीद इस बल के जवानों का जाति विश्लेषण किया है कि शहीदों में अधिकांश निचली जातियों के हैं। सीआरपीएफ प्रमुख दिनकरन ने रिपोर्ट की निंदा करते हुए कहा है कि रिपोर्ट शहीदों का अपमान।
है। शहीद जातिगत आंकड़ा नहीं है। जवान स्वयं को सिर्फ भारतीय जानते हैं। उदारवादियों की अभिव्यक्ति राष्ट्रीय एकता की शत्रु है। वे घटना के बाद सड़कों पर निकले व्यथित भारत के लोगों का भी जातिगत प्रतिशत निकाल रहे होंगे। ऐसा जनज्वार किसी दल द्वारा प्रायोजित नहीं हो सकता। यह स्वतः स्फूर्त स्वयं प्रेरित है। जनता व्यथित और आक्रोशित है। विपक्ष के एक नेता ने पुलवामा को भारत की आत्मा का आक्रमण बताया था, लेकिन उसी दल के प्रवक्ता ने केंद्र पर उन्मादी राष्ट्रवाद फैलाने का आरोप लगाया। पाकिस्तान ने भी चुनावों के मद्देनज़र भारत पर ऐसा ही आरोप लगाया है। अफसोस है कि उदारवादियों एवं राजनीतिक बयानों के संदर्भ पाकिस्तान को लाभ पहुँचाने वाले हैं। सरकारों पर टिप्पणी विपक्ष का लोकतांत्रिक अधिकार है, लेकिन यह सरकारी आलोचना तक ही सीमित होनी चाहिए। इस सीमा के पार की गई आलोचना शत्रु देश को लाभ पहुंचाती है। भारतीय नागरिक कुलभूषण जाधव पाकिस्तान की जेल में सड़ रहे हैं। उनके विरुद्ध पाकिस्तान में जासूसी के आरोप हैं। मामला अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में है। अफगानिस्तान के पाकिस्तान के अनुसार उसने भारतीय मीडिया में प्रकाशित अंशों को साक्ष्य बनाया है। शत्रु देश के मंसूबों को फायदा पहुँचाने वाली ऐसी रिपोर्ट भारत हितैषी नहीं हो सकती। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने भी पाकिस्तान परस्त सवाल उठाए कि चुनाव के ठीक पहले ही ऐसा हमला क्यों हुआ। यह राष्ट्र विरोधी और पाकिस्तानी हितैषी बयान है। जैश ए मोहम्मद ने हमले की जिम्मेदारी ली। हमला पाकिस्तानी सेना की शह पर जैश ने किया, लेकिन देश के एक बड़े अखबार में छपा कि घटना कश्मीर के स्थानीय लोगों की करतूत है।
चिंतक, लेखक और विश्लेषक होना आदर योग्य है, लेकिन राष्ट्रीय हितों के विरुद्ध होना कैसा उदारवाद है? दुनिया के अन्य देशों में ऐसा नहीं होता। ऐसा उदार भाव केवल भारत में ही दिखाई पड़ता है। भारत ने व्यथित होकर सर्जिकल स्ट्राइक की। सैनिक जान हथेली पर लेकर उस अभियान में भागीदार बने। यह सैनिकों का उत्साह बढ़ाने का अवसर था। देश के आमजनों को सेना के प्रति गर्व था, लेकिन दलतंत्र सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांग रहा था। इसी तरह पाकिस्तान भी लक्षित हमले के सबूत मांग रहा था। कुछ टिप्पणीकार भी पाकिस्तान की तर्ज पर साक्ष्य मांग रहे थे। पाकिस्तान के विरुद्ध व्यापक जनाक्रोश है। भारतीय मीडिया ने सुरक्षा बलों पर कश्मीरी युवकों द्वारा पत्थरबाजी की घटना दिखाई है। ऐसे कश्मीरी युवकों के प्रति भारत में स्वाभाविक गुस्सा है। देश के कुछ भागों में निर्दोष कश्मीरी युवकों के साथ दुर्व्यवहार की भी घटनाएँ हुई हैं। ऐसी घटनाएँ भारतीय जन की प्रकृति नहीं है। वे अपवाद हैं और अपवाद स्वाभाविक नियम नहीं होते। इन घटनाओं को बढ़ा चढ़ाकर प्रसारित किया जा रहा है। राष्ट्रीय व्यथा और चिंता के समय समाज के सभी वर्गों को एक साथ एकजुट होने की आवश्यकता होती है। विचार प्रकट करने और लोकमत बनाने वाले स्तंभकारों और टिप्पणीकारों को भी राष्ट्रीय व्यथा दूर करने वाले प्रयासों में साथ रहना चाहिए। दलों ने अल्पकालिक एकजुटता दिखाई और निंदा में लग गए। चिंतनशील समूह को तो अपनी ज़िम्मेदारी निभानी ही चाहिए। धन्यवाद।